नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों तो लास्ट क्लास में हमने परिसर पे बेस्ड कुछ क्वेश्चन किए थे, यानी परिसर कैसे निकाला जाता है तो हमने कुछ रूल भी लिख लिए थे और हमने कुछ क्वेश्चन भी किए थे। तो वो रूल आपको ध्यान रखने हैं और उस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो आपको उनको कैसे अटेम्प्ट करना है, ये हमने क्लास क्लास में सीख लिया था, ठीक है। तो आज हम जो मैंने दो तीन क्वेश्चन और अपने रह गए थे वो कर लेते हैं, उसके बाद हम संयुक्त फलन पे बेस्ड जो क्वेश्चन है वो करेंगे। उस पर भी एग्जाम में आपकी सेकंड ग्रेड और फर्स्ट ग्रेड दोनों में पूछे गए हैं। तो देखो आपको जो भी अच्छे क्वेश्चन मिलते हैं तो आप उनको ट्राई करने में कोई बुराई नहीं है, अपन ट्राई करना चाहिए। लेकिन ये भी नहीं कह रहा कि आप एकदम से उसके पीछे पड़ जाएं, लेकिन देखो लेवल थोड़ा एग्जाम से ऊपर अपन को रखना होगा, तभी अपने एग्जाम में क्वेश्चन बन पाएंगे, वरना एग्जाम में क्वेश्चन बनते नहीं है। तो इसलिए थोड़ी अभी अभी हमारे पास टाइम है खूब, तो इसलिए हमें अच्छे से उनके साथ साथ और भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो एग्जाम वाली जो सीट मिली हुई है आपको, आप उसको अच्छे से लगा लें, तो उसका फिर सॉल्यूशन डाल देंगे। तो आज देखो यहाँ पे हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि y x equals to x minus महत्तम पूर्णांक फलन अपॉन वन प्लस एक्स माइनस महत्तम पूर्णांक फलन दिया हुआ है। तो यहाँ से देखो बच्चों, मैंने आपको बताया था जब हमने ग्राफ पढ़े थे तो मैंने कहा था कि जो भिन्नात्मक फलन होता है, तो भिन्नात्मक फलन का मान क्या होता है, वो होता है x माइनस महत्तम पूर्णांक फलन, यही होता है। और जो भिन्नात्मक फलन है इसका मान हमेशा आपको पता है कि जीरो से वन के बीच में रहता है। जो भिन्नात्मक फलन है इसका मान हमेशा जीरो से वन के बीच में रहता है, ये हम जानते हैं, ठीक है। तो अगर जीरो से वन के बीच में रहता है तो सर यहां से देखो जीरो से वन के बीच में रहेगा तो ये जो मेरा फलन है वो किसके बराबर आ गया, इन जो मेरा फलन एफ एक्स है वो आ गया महत्व सॉरी भिन्नात्मक फलन अपॉन वन प्लस भिन्नात्मक फलन, ये लिख सकते हैं। तो इस फलन को कब दिक्कत होगी, जब भिन्नात्मक फलन का मान मेरा माइनस वन आएगा, वरना तो ये कहीं जीरो नहीं होगा। तो ये जब जीरो होगा इसका डिनोमिनेटर, तभी इस फल, इस फलन को दिक्कत होगी। तो यानी कि भिन्नात्मक फलन जो है इसका मान अगर माइनस वन हो तब हमें यहाँ दिक्कत होती है, लेकिन भिन्नात्मक फलन का मान तो हमें पता है जीरो से वन के बीच में होता है। इसका मतलब क्या हो गया बच्चों कि इसका मान कभी जीरो नहीं होगा। तो पहली बात तो फलन का जो प्रांत है वो मेरा पूरा वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आ जाएगा, यानी जो प्रांत है वो वास्तविक संख्याओं का समुच्चय आ जाएगा, इसको कहीं भी किसी भी x के मान पे दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमें इसका प्रांत निकालना है, प्रांत तो हमने निकाल लिया, अब हम परिसर निकालेंगे। तो यहाँ इसको किसी भी पॉइंट पे दिक्कत नहीं है क्योंकि इसका मान है वो हमेशा जीरो से वन के बीच में रहता है, तो इस फलन को कहीं भी दिक्कत नहीं होगी। तो हमें पता है इसका प्रांत आर आ गया, हम इसके बराबर y मान लेते हैं।
इसके बराबर y मान लिया तो यहाँ से इसको जब अपन सोल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा? Y plus y into भिन्नात्मक फलन इक्वल्स टू क्या आ जाएगा? भिन्नात्मक फलन x आ जाएगा। हाँ या ना? अब इसको इधर ले आओ, y को उधर ले जाओ तो क्या हो जाएगा? Y into भिन्नात्मक फलन माइनस भिन्नात्मक फलन इक्वल्स टू माइनस का y हो जाएगा। ये लिख सकते हैं। तो यहाँ से अगर हम भिन्नात्मक फलन कॉमन लेंगे तो y minus one बचेगा, उसको हम उधर भेज देते हैं। तो भिन्नात्मक फलन x इक्वल्स टू आ गया माइनस का y और उसको उधर भेजेंगे तो क्या आ जाएगा? Y minus one आ जाएगा। ये लिख सकते हैं। अब इस माइनस को आप इससे मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ से भिन्नात्मक फलन है वो y upon one minus y हमारे पास आ जाएगा। यानी जो भिन्नात्मक फलन है y upon one minus y हमारे पास आ जाएगा। और हमें पता है कि भिन्नात्मक फलन का मान ज़ीरो से वन के बीच में होता है। इसका मतलब यहाँ से हम क्या जानते हैं कि जो y upon one minus y का मान हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में रहेगा। क्यों? क्योंकि इसका मान हम जानते हैं बच्चों ज़ीरो से वन के बीच में होता है और ये इसके बराबर है। इसका मतलब इसका मान भी क्या होगा? ज़ीरो से वन के बीच में रहेगा। अब देखो, यहाँ से हमें दो इनइक्वलिटी मिल गई। देखो, इसको मैं हटा देता हूँ, इधर आपने लिख लिया हो तो। यहाँ से देखो, यहाँ से हम इसको कैसे सोल्व करेंगे, ध्यान दें इधर। तो यहाँ से हमारे पास जो फ़र्स्ट बना इधर कि जो y upon one minus y है वो greater than equals to zero है, और साथ में इधर से हम लिख सकते हैं y upon जो वन माइनस वाई है वो लेस देन वन होगा। दो इनइक्वलिटी आ गई अपने पास, यानी जो y upon one minus y है वो greater than equals to zero है, और यहाँ से y upon one minus y है वो लेस देन वन दिया हुआ है। ठीक है बच्चों, अब देखो यहाँ पे हम चिन्ह नियम लगा लेते हैं, इस पे चिन्ह नियम लगाते हैं पहले तो इससे चिन्ह नियम लगाएँगे तो क्या आएगा, देखो इधर, यानी y upon one minus y, तो पहले इसके रूट देख लेते हैं, एक तो ज़ीरो क्या आएँगे, एक तो ज़ीरो और एक वन पे ज़ीरो हो रहा है। ठीक है, अब वन इसमें शामिल नहीं होगा क्योंकि डिनोमिनेटर क्या आ रहा है, वन पे ज़ीरो आ रहा है, तो इसका मतलब वन तो हम शामिल नहीं करेंगे इसमें, यहाँ से आइडिया लग गया। अब देखो यहाँ जब मैं जो y का मान है अगर वन से बड़ी वास्तविक संख्या लेता हूं, अगर y का मान वन से बड़ी वास्तविक संख्या रखते हैं अगर अपन, तो वन से बड़ी वास्तविक संख्या रखेंगे तो ये क्या आएगा, धनात्मक आ जाएगा, ये धनात्मक आ जाएगा, और वन से बड़ी वास्तविक संख्या रखेंगे तो ये ऋणात्मक आ जाएगा, तो ये धनात्मक है, ये ऋणात्मक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा, धनात्मक इंटू ऋणात्मक क्या हो जाएगा, ऋणात्मक हो जाएगा। ठीक है, जब हमारा y का मान ज़ीरो से वन के बीच में है तो ज़ीरो से वन के बीच में होगा तो ये तो हमारा धनात्मक हो जाएगा, ये भी हमारा धनात्मक हो जाएगा और धनात्मक इंटू धनात्मक बच्चों धनात्मक होता है तो ये वैल्यू हमारी धनात्मक हो जाएगी, ये वैल्यू हमारी धनात्मक हो जाएगी। अगर मेरा y का मान ज़ीरो से छोटा है, अगर मेरे y का मान ज़ीरो से छोटा है तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि ये ऋणात्मक होगा और जब यहाँ ऋणात्मक वैल्यू रखोगे तो ऋणात्मक इंटू ऋणात्मक धनात्मक हो जाएगा। तो सर ऋणात्मक इंटू धनात्मक तो ये वापस मेरा ऋणात्मक आ जाएगा। अब हमें देखना है कि हमारा जो यहाँ से y का मान है वो क्या पॉसिबल है। तो देखो हमें पता है कि greater than equal to zero की बात कर रहा है, इसका मतलब हमें धनात्मक वाला पोर्शन लेना है, तो ज़ीरो से वन की बात कर रहा है, लेकिन वन शामिल नहीं करेंगे, ज़ीरो को हम शामिल कर लेंगे क्योंकि y equals to zero पे इसको कहीं दिक्कत नहीं है। लेकिन जब y को वन रखते हैं तो डिनोमिनेटर ज़ीरो हो जाता है, इसका मतलब यहाँ से y one नहीं ले सकते आप। तो ज़ीरो से इधर संवर्त अंतराल और इधर से ये विवर्त अंतराल बन जाएगा। ठीक है बच्चों, अब देखो, अब हम ध्यान देते हैं कि जो दूसरी इनक्वलिटी उसको कैसे सोल्व करेंगे, वहाँ से y का मान क्या आएगा अपने पास, फिर जो कॉमन होगा वो हम देख लेंगे। अब देखो यहाँ से उधर हमें दिया हुआ है कि y upon one minus y और minus one less than zero, ये लिख सकते हैं यहाँ से। ठीक है, अब देखो बच्चों यहाँ से y और माइनस का one minus y upon one minus y है, ये लेस देन ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, ये लिख सकते हैं इसको। और यहाँ से देखो, यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं कि जब इसको माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, y minus one और प्लस का y upon one minus y और ये लेस देन ज़ीरो बन जाएगा। तो यहाँ से अगर हम देख पा रहे हैं तो y से ये क्या बन जाएगा, two y minus one upon one minus y है वो लेस देन ज़ीरो हो जाएगा। तो इसको हमने सोल्व कर लिया। अब यहाँ भी हम चिन्ह नियम लगा देंगे, तो चिन्ह नियम लगाएँगे तो क्या आएगा, देखो यहाँ जो रूट्स आ रहे हैं वन बाई टू और यहाँ जो आ रहा है वन आ रहा है, ज़ीरो यही आ रहे हैं इसके। ठीक है, अब देखो अगर हम वन से बड़ी वास्तविक संख्या लेते हैं तो वन से बड़ी वास्तविक संख्या लेंगे तो या तो आप कोई संख्या रख लो यहाँ पे, तो वन से बड़ी वास्तविक संख्या लेने पे ये हमेशा धनात्मक आएगा, ये हमेशा धनात्मक आएगा और वन से बड़ी वास्तविक संख्या लेने पे ये हमेशा ऋणात्मक आएगा। तो यहाँ से ये ऋणात्मक हो जाएगा, धनात्मक इंटू ऋणात्मक ऋणात्मक हो जाएगा। फिर जब हम वन बाई टू से वन के बीच की वास्तविक संख्या लेंगे तो वन बाई टू से वन के बीच की अगर हम वास्तविक संख्या लेंगे बच्चों तो वन बाई टू से वन के बीच की वास्तविक संख्या लेने पे ये धनात्मक आएगा। भाई वन से वन बाई टू से वन के बीच की जब वास्तविक संख्या लेंगे तो ये धनात्मक और ये धनात्मक आएगा और ये भी धनात्मक आएगा, तो यहाँ से ये धनात्मक इंटू धनात्मक धनात्मक हो जाएगा। ठीक है, और जब हम वन बाई टू से छोटी वास्तविक संख्या लेंगे तो वन बाई टू से छोटी वास्तविक संख्या लेने पे ये तो हमारा क्या रहेगा बच्चों? वन बाई टू से छोटी वास्तविक संख्या लेंगे तो ये हमेशा धनात्मक रहेगा, लेकिन उस केस में ये ऋणात्मक हो जाएगा। मैंने कहा था आप कोई वैल्यू रख के देख लिया करो, जैसे ज़ीरो रख लो तो ज़ीरो रखने पे यहाँ पे क्या आ रहा है? ये ज़ीरो रखने पे ऋणात्मक आ रहा है, ये धनात्मक आ रहा है तो धनात्मक इंटू ऋणात्मक ऋणात्मक हो जाएगा। ऐसे समझ नहीं आता है तो आप कोई एक वैल्यू रख के देख लिया करो, उससे पता चल जाएगा आपको, ठीक है? अब देखो यहाँ से हमें लेस देन ज़ीरो की बात कर रहा है और इक्वल टू नहीं दिया हुआ है। लेस देन ज़ीरो की बात कर रहा है, इक्वल टू नहीं दिया हुआ है तो यहाँ से हमें पता चल गया कि जब अगर यहाँ से y हमें यहाँ से कौन सा एरिया आएगा देखो तो यहाँ नेगेटिव वाला साइन हमें लेना है तो कौन सा है कि माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू, लेकिन वन बाई टू शामिल नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि यहाँ इक्वल टू का साइन नहीं है। फिर यूनियन, और यहाँ से क्या आ जाएगा, वन से लेके इन्फिनिटी, और यहाँ वन भी शामिल नहीं है। अब इनका जो कॉमन एरिया है वो आप निकाल लो, तो आपको देखने को मिल रहा होगा यहाँ मेरा ज़ीरो है, ये मान लो वन बाई टू है, ये वन है, यही है। तो यहाँ ये जो एरिया दे रहा है वो ज़ीरो से वन के बीच की बात कर रहा है, ज़ीरो से वन के बीच की बात कर रहा है। और यहाँ अगर हम देखें तो माइनस इन्फिनिटी से वन बाई टू, तो ये वाला एरिया ले रहा है एक तो, यूनियन वन से इन्फिनिटी एक ये वाला एरिया ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप देख पा रहे हैं तो ये कॉमन आ गया, क्या ज़ीरो शामिल होगा, वन बाई टू है वो शामिल नहीं होगा, यहाँ शामिल नहीं है, तो ज़ीरो शामिल होगा, वन बाई टू ओपन रहेगा। ये हमारा इसका क्या आ गया, परिसर आ गया ज़ीरो से वन बाई टू के बीच में, जहाँ वन बाई टू है वो शामिल नहीं है। तो ये अच्छे क्वेश्चनों में आते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन अगर आ जाते हैं तो अच्छी बात है, लेकिन प्रैक्टिस करने में कोई बुराई नहीं है, ठीक है बच्चों। तो अब जो हमारे पास जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आप करें फटाफट। तो इस टाइप का क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हैं तो आपका जो डर है मैथमेटिक्स का वो निकल जाएगा कि भाई देखो क्वेश्चन कुछ भी हो, लेकिन रूल जो अगर हमने जो अप्लाई करना जो सीखा है वही काम हम कर रहे हैं, वही काम हम कर रहे हैं ताकि अपने क्वेश्चन हैं वो आसानी से यहाँ पे सोल्व हो जाते हैं। अब देखो ये क्वेश्चन है, यहाँ क्या कहा गया आपको कि three x square minus four x plus five है वो e to the power y है, ठीक है बच्चों। और यहाँ हमें दिया हुआ है y equals to log e to the power three x square minus four x plus y दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर आप इसको सोल्व करना चाहते हैं तो कैसे सोल्व करेंगे भाई? ये मैंने आपको होमवर्क दिया था तो I think आपने ट्राई भी किया होगा और कुछ बच्चों को हो भी गया होगा, इतना कुछ टफ भी नहीं था इसमें। तो कैसे करेंगे इसको बताएँ, कैसे करेंगे भाई?
क्योंकि ये दोनों क्वेश्चन सेम ही नहीं है क्या, कैसे भी लिखे आ सकते हैं इसको। भाई यहाँ से मैं क्या करूँ, लॉग ले लूँ दोनों साइड। अगर लॉग लेता हूँ यहाँ से ये क्या आ गया, y equals to log of, ये क्या बन गया, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स प्लस फाइव। तो इसको ऐसे लिखो या ऐसे लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये लिखने में दो क्वेश्चन है, लेकिन देखने में एक ही क्वेश्चन है ये। भाई वो लिखो या ऐसे लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये हमें ध्यान रखना है पहली बात तो, ठीक है, ये हमें ध्यान रखना है। अब देखो, हमें ये जो फलन दिया हुआ है, हमें ये जो फलन दिया है y equals to log of e base, हमें इसका प्रांत निकाल, सॉरी परिसर निकालना है। हमें इसका परिसर निकालना है, ई बेस पे बात कर रहा है तो ई बेस लगा दें इसका, ठीक है। तो परिसर निकालना है तो सबसे पहले तो आप इसका प्रांत निकालने, प्रांत क्या आएगा, तो प्रांत निकालने के लिए हमें पता है क्या करते हैं हम, कि जो three x square minus four x plus five है वो क्या आता है, greater than equals to zero लेते हो, सॉरी ग्रेटर देन जीरो लेते हैं। क्या लेते हैं बच्चों, ग्रेटर देन जीरो लिया जाता है। क्या लिया जाता है, ग्रेटर देन जीरो लिया जाता है। ये हमें पहले से पता है इस चीज का। तो इस तरीके से आप इसका प्रांत निकाल सकते हो, वो खुद आप चेक कर लेना। अब हमें इसका परिसर कैसे निकालते हैं उस पे आते हैं। पहले हम इसका परिसर निकालना सीखते हैं, तो परिसर कैसे निकाला जाता है उसके ऊपर हम आते हैं। देखो, तो परिसर निकालने के मैंने आपको बताया था कि मान लो हमें ये फलन दे रखा है, तो इसका हमें परिसर निकालना है। तो यहां से हम लिख सकते हैं इसको थ्री एक्स स्क्वायर माइनस का four x plus five minus e to the power y है, वो जीरो हो जाएगा। हाँ या ना, वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और मैंने आपको ये बताया था कि ये जो मेरा, अब ये जो इक्वेशन है वो क्या बन गई, क्वाड्रेटिक फॉर्म में बन गई इक्वेशन, जब मेरा x नॉन जीरो हो। और x अगर मेरा नॉन जीरो हो तब की मैं बात कर सकता हूं, ताकि ये मेरा द्विघात समीकरण बन गई। इसको मैं सोल्व करना जानता हूं। कैसे सोल्व करते हैं इसको, भाई x equals to plus minus x equals to, यहाँ लिखते हैं माइनस का b प्लस माइनस अंडर रूट में b square minus four a c upon, यही तो करते हो। तो यहां से हमें पता है जब अपन x का मान निकालेंगे तो x इक्वल्स टू क्या आएगा, माइनस का b यानी कि ये फोर हो जाएगा, प्लस माइनस अंडर रूट में क्या आ जाएगा बच्चों, अंडर रूट में b स्क्वायर यानी सिक्सटीन हो जाएगा, माइनस फोर का स्क्वायर, माइनस का फोर, ए क्या है थ्री है, और c क्या दिया हुआ है बच्चों फाइव माइनस ई की पावर वाई, ये दिया है अपॉन टू ए, तो टू इंटू थ्री यानी ये सिक्स हो गया। तो हमें क्या देखना है भाई कि अंडर रूट में जो मान आ रहा है वो greater than equals to zero हो जाना चाहिए, वहां से हम इसका परिसर निकाल सकते हैं। y के वो संभव मान जिनके लिए x का मान निकालना संभव हो, तो वो ही क्या हो जाएगा, y के उन मानों का समुच्चय परिसर बन जाएगा जिनके लिए x का मान निकालना संभव हो। तो यहां से हमें इस टाइप के क्वेश्चन कर चुके हैं काफी। तो 16 माइनस फोर इंटू थ्री और इंटू में five minus e to the power y, ये क्या होना चाहिए भाई? Greater than equal to zero होना चाहिए, हम जानते हैं, हाँ या ना। अब देखो यहाँ से, यहाँ से हम इसको उधर भेज सकते हैं तो क्या आ जाएगा, या पहले सिंप्लीफाई कर लो, सिक्सटीन माइनस ये ट्वेल्व हो गया और ये माइनस का सिक्सटी, और अगर देखें तो ये प्लस का और ये यहाँ से twelve e to the power y और ये ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा और माइनस सिक्सटी है तो यहाँ से हम देख पा रहे हैं कि ये हो गया प्लस का और ये माइनस का है, तो यहाँ से हम ये हटाएं तो कितना बचेगा, माइनस का फोर्टी फोर प्लस का twelve e to the power y greater than equals to zero, उसको उधर भेज देंगे तो क्या आ जाएगा, twelve e to the power y greater than equals to forty four, ये लिख सकते हैं बच्चों। और e to the power y जो है वो ग्रेटर देन इक्वल्स टू हो गया, यहाँ से अगर हम इसको भेजें इधर तो ये आ गया फोर्टी फोर अपॉन ट्वेल्व, ये आ गया हमारे पास, ये लिख सकते हैं इसको। हमें y का मान निकालना है तो y का मान निकालना है तो एक काम करें, यहाँ से इसको पहले e to the power y greater than equals to four से अगर हम कैंसिल आउट करते हैं तो इलेवन बट और यहाँ पे थ्री आ जाएगा, तो लॉग ले लें दोनों साइड तो y आ जाएगा greater than equals to log of e base eleven बट्टा थ्री, यानी ग्यारह बट्टा तीन आ जाएगा। तो यानी यहाँ जो प्रांत आ रहा है वो क्या आ रहा है बच्चों, लॉग ई बेस ग्यारह बट्टा तीन से लेके इन्फिनिटी तक, वो इसका सॉरी परिसर आ जाएगा। यानी ये यहां से स्टार्ट होगा लॉग ई बेस ग्यारह बट्टा तीन से लेके जीरो, सॉरी से लेके इन्फिनिटी तक, क्योंकि y है वो इससे ग्रेटर होगा। तो ये हम इसका परिसर लिख सकते हैं। अब हमें देखना है कि ये हमारा इसका क्या आ गया, परिसर आ गया, ये हमारा इसका परिसर आ गया। ठीक है बच्चों, तो इस टाइप से आप ये क्वेश्चन कर सकते थे। ठीक है, ये ध्यान रखना था। ये मैंने कुछ प्रैक्टिस करवा दी आपको परिसर के क्वेश्चन कैसे किए जाते हैं। तो अब अपन नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं। उससे पहले मैं एक दो क्वेश्चन देता हूं जो आप ट्राई करो। तो परिसर निकालना सीख लिया हमने, प्रांत निकालना भी सीख लिया, ठीक है। और शुरुआत में हमने फलन क्या होता है, फिर एक एक ही फलन, आच्छादक फलन, बहु एक एक ही फलन, फिर अंतरक्षेपी फलन, और फलन कितने होते हैं वो हमने काउंट किए, एक एक ही फलन कितने होंगे, आच्छादक फलन कितने होंगे, ये हमने फॉर्मूले लिख लिए थे। उसके बाद जो फलन है, अगर एफ और जी दो फलन का अगर हमें दिया है और उनका प्रोडक्ट यानी गुणन दिया हुआ है, उनके प्रांत हम कैसे निकालते हैं, फिर फलन के मान कैसे निकालते हैं, किसी बिंदु पे मान पूछा जाए तो, इस टाइप के लगभग जिस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं वो हम टाइप के बेस पे हम कर रहे हैं। मैंने इसीलिए टाइप के बेस पे आपको क्वेश्चन करवाए कि भाई ऐसे ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। ठीक है, तो अब लिखें, एक दो क्वेश्चन लिखते हैं, फिर हम आज संयुक्त फलन क्या होता है उसके बारे में पढ़ते हैं थोड़ा। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, इस टाइप के मैंने क्वेश्चन आपको पहले करवाए थे, तो आपको ट्राई करें पहले इसको, पहले सॉल्यूशन नहीं देखना है, तो पहले क्वेश्चन लिख लो इनको और फिर पहले खुद ट्राई करो और फिर आप आंसर मैच कर सकते हो। तो इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो कैसे करेंगे। तो देखें, ध्यान दो सभी इधर। अगर हमें इस टाइप के क्वेश्चन मैंने आपको करवाया था कि यहाँ एफ ऑफ फोर का मान पूछा है, तो जब एफ ऑफ फोर का मान पूछा है बच्चों, तो यहाँ हमें जो रिलेशन दिया है टू इंटू एफ एक्स और प्लस का f of one minus x equals to x square, ये दिया हुआ है, ठीक है। और यहाँ एफ ऑफ फोर का मान पूछा है, तो जब एक्स का मान फोर रखें तो two into F four plus यहाँ एक्स का मान फोर रखेंगे तो क्या आ जाएगा, माइनस का थ्री इक्वल्स टू सिक्सटीन आ जाएगा, फोर का स्क्वायर यानी सोलह हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ हमें एफ फोर बचाना है और एफ ऑफ माइनस थ्री हमें कैंसिल करना है, तो एफ ऑफ माइनस थ्री लाने के लिए हमें क्या करना होगा, एक्स के बराबर माइनस थ्री रखेंगे। तो जब एक्स के बराबर माइनस थ्री रखेंगे इसमें तो वो क्या हो जाएगा, two into two into f of minus three और यहाँ से प्लस का एफ ऑफ, अगर x की जगह माइनस थ्री रखोगे तो ये फोर हो जाएगा और यहाँ से माइनस थ्री का स्क्वायर है वो नाइन हो जाएगा। अगर मैं इस इक्वेशन को, ये मान लो मेरे पास फर्स्ट है और ये मेरा समीकरण सेकंड है, तो अगर समीकरण फर्स्ट को मैं टू से मल्टीप्लाई करता हूँ, समीकरण फर्स्ट को मैं टू से मल्टीप्लाई करता हूँ और यहाँ मेरे पास माइनस जो समीकरण सेकंड है वो कर देता हूँ, ये लिख सकते हैं। तो जब इसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ टू यानी फोर आ जाएगा और ये माइनस का, तो आप सिंप्लीफाई कर लेना खुद, फोर इंटू एफ फोर और माइनस का एफ फोर, और यहाँ से अगर आप देख पा रहे हैं तो थर्टी टू आ जाएगा बच्चों, माइनस का नाइन हो जाएगा, तो ये आ जाएगा थ्री एफ फोर। तो थ्री एफ फोर बराबर आ जाएगा आपका, यहाँ से, यहाँ से आपके पास ट्वेंटी थ्री आ जाएगा और एफ फोर का मान है वो तेईस बटा तीन आ जाएगा। तो एफ फोर की जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगी, तेईस बटा तीन। तो इस टाइप के क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूं पहले भी, तो वो आप लिख सकते हैं, ठीक है। अब देखो उधर वाला क्वेश्चन कैसे करोगे उसमें ध्यान दो, तो ये हम पहले भी कर चुके हैं, उस क्वेश्चन को कैसे करेंगे वो देखो। अब देखो इधर ध्यान दो, हमें क्या कहा, एफ एक्स हमें ये दे रखा है, एफ एक्स जो हमें दिया हुआ है बच्चों a into x to the power seven और प्लस बी इंटू एक्स की पावर थ्री और प्लस सी एक्स और माइनस का फाइव दिया है। तो अगर आप ये देख पा रहे हो बच्चों, यहाँ हमें देखो एफ ऑफ माइनस सेवन की वैल्यू दी है और वो सेवन दे रखी है, तो यानी यहाँ से हमें आइडिया लग रहा है कि अगर एक्स की जगह मैं इस फलन में माइनस एक्स रखता हूं तो देखो ये जो टर्म है, क्योंकि यहाँ पावर देखो ओड है, तो ओड पावर जब है तो एक्स की जगह माइनस एक्स रखोगे आप तो यहाँ पे बाहर माइनस में आ जाएगा। तो वो चीज़ें कैंसिल होंगी कि नहीं होंगी जब इनको बराबर रखेंगे अपन? कहने का मतलब जब एफ़ एक्स में एक्स की जगह मैं माइनस एक्स रखता हूँ तो यहाँ से क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा माइनस ए इंटू एक्स की पावर सेवन। हाँ या ना? A minus A into x की पावर सेवन, माइनस का बी इंटू एक्स की पावर थ्री, माइनस का सी इंटू एक्स और माइनस का फाइव आ गया। ये रख सकते हैं कि नहीं रख सकते अपन? भी एफ़ ऑफ़ एक्स की जगह माइनस एक्स रखा तो एफ़ ऑफ़ माइनस एक्स ये आ गया कि नहीं आ गया? अब देखो यहाँ से, अगर हम यहाँ से माइनस कॉमन ले लें इसमें से, माइनस कॉमन ले लें तो क्या हो जाएगा बच्चों? या हम ये कहें कि इसका मान रख दें तो माइनस, या हम ये कहें यहाँ से ए एक्स की power seven minus B x की पावर थ्री और माइनस सी एक्स, यही तो है। और इसका मान हम यहाँ से रख सकते हैं। कैसे भी आप सिंप्लीफाई कर लो, इसको कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से अगर हम मान रखें तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कि जो मेरा एफ़ ऑफ़ माइनस एक्स है, तो यहाँ से देखो इन तीनों में से अगर मैं माइनस वन कॉमन लेता हूँ, इसको इधर रहने दें अपन, इसमें से माइनस कॉमन लूँगा तो यहाँ से क्या आएगा, ए एक्स की power seven plus B x की power three plus C x. तो ये जो माइनस, तो यहाँ से इसकी वैल्यू यहाँ से निकाल लो, एफ़ ऑफ़ एक्स और इधर प्लस फाइव आ जाएगा। तो अगर आप देख पा रहे हैं तो यहाँ से माइनस का एफ़ एक्स और यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, अगर माइनस का एफ़ एक्स इंटू में और ये माइनस फाइव था, इधर प्लस फाइव हो गया, तो ये फिर माइनस का फाइव, ये रख सकते हैं कि नहीं देख लो। और यहाँ से देखो एफ़ ऑफ़ माइनस एक्स, और अगर ऐसा नहीं करना चाहो तो आप ये कर सकते हो भाई, अगर ये नहीं करना चाह रहे, बात वो बराबर ही है, आप इसको इक्वेशन फ़र्स्ट दे दो, ये हमारा इक्वेशन फ़र्स्ट है, और इसको इक्वेशन सेकंड दे दो, और आप यहाँ पे लिख सकते हो इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड को ऐड कर दो। तो अगर इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड को आप ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा, f of x plus f of minus x, और इन दोनों को ऐड करोगे तो देखो ये सारी टर्म कैंसिल हो जाएँगी इनसे, ये इससे कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ क्या बचा, एफ़ एक्स, वहाँ माइनस का फाइव है, यहाँ भी माइनस का फाइव है, ये आ जाएगा। तो यहाँ एफ़ ऑफ़ एक्स जो आया plus f of minus x आया, ये आपका माइनस का टेन आ गया। अगर मैं एक्स की जगह सेवन रखता हूँ इसमें तो क्या आ जाएगा, f of seven plus f of minus seven equals to minus का दस, और एफ़ ऑफ़ माइनस सेवन का मान हमें सेवन दे रखा है, तो ये इसमें रखेंगे तो क्या आ जाएगा, एफ़ ऑफ़ सेवन का जो मान है वो माइनस का सेवनटीन आ जाएगा, यानी माइनस का सत्रह आ जाएगा। एफ़ ऑफ़ सेवन का जो मान है वो माइनस का सत्रह आ जाएगा, यहाँ से अपन लिख सकते हैं।
माइनस का सत्रह, ठीक है? तो ये ध्यान रखें, इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्ज़ाम में कई बार पूछ लिए जाते हैं। तो ये हमें यहाँ से ओड पावर देख के आइडिया आया कि अगर हम x की जगह माइनस एक्स रखेंगे तो बाहर माइनस आ जाएगा तो ये कैंसिल हो जाएँगी टर्म, तो वहाँ से हम इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है बच्चों? तो इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्ज़ाम में पूछ लिए जाते हैं। तो अब हम देखते हैं इससे नया टॉपिक संयुक्त फलन क्या होता है, उस पर बेस्ड क्वेश्चन भी हमारे एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ठीक है? तो नेक्स्ट लिखें संयुक्त फलन। तो नेक्स्ट देखें बच्चों, संयुक्त फलन क्या होता है। तो संयुक्त फलन की डेफिनेशन लिखते हैं अपन, तो लिखें इसकी डेफिनेशन। तो डेफिनेशन लिख लेते हैं इसकी, लिखो माना, डेफिनेशन लिखो इसकी, माना एफ ए से बी में एक फलन है, माना एफ ए से बी में तथा जी सी से डी में दो फलन हैं, यानी माना एफ ए से बी में तथा जी सी से डी में दो फलन हैं। ये हमें एफ एक्स और जी एक्स दो फलन दे रखे हैं तथा साथ में कंडीशन है कि जो F of A, F of A का मतलब क्या है, एफ ऑफ ए का मतलब क्या है बच्चों कि एफ का परिसर, एफ ऑफ ए का मतलब क्या है, एफ का परिसर, और ये कि, किसका सबसेट होता है, ये बी का सबसेट होता है, और अगर ये सी का सबसेट हो, यानी जो एफ ऑफ ए है अगर वो सी का सबसेट है, सी मतलब यहाँ से जो हमने इसका प्रांत लिया है, तो अगर ये सी का सबसेट है तब यानी एफ और जी हमने दो फलन लिए हैं, जो एफ मेरा फलन है वो ए से बी में परिभाषित है और जो जी फलन है वो मेरा सी से डी में परिभाषित है। तथा साथ में कंडीशन क्या है कि या तो हम ये ऐसे लिख दें कि ये बी है वो मेरा सी का सबसेट हो जाए, तब भी वही बात है, या फिर एफ ऑफ ए अगर यहाँ इसका सबसेट हो जाए, किसका, सी का, क्योंकि ये तो पूरा बी उसका सबसेट हो नहीं हो, हमें तो इसकी रेंज से मतलब है। यानी जो एफ का परिसर है वो जी के प्रांत का सबसेट होना चाहिए, एफ का जो परिसर है वो जी के प्रांत का सबसेट हो जाए, तब एफ तथा जी का संयुक्त फलन, तब एफ तथा जी का, तब एफ तथा जी का संयुक्त फलन एफ़ तथा जी का संयुक्त फलन जी ओ एफ़ यानी गोफ, यानी जो एफ़ तथा जी का संयुक्त फलन जी ओ एफ़ द्वारा परिभाषित किया जाता है, द्वारा परिभाषित या द्वारा निरूपित करते हैं, एक ही बात है, द्वारा निरूपित किया जाता है, ठीक है, या द्वारा परिभाषित किया जाता है। तो संयुक्त फलन कैसे डिफाइन करते हैं, समझ में आया बच्चों? यानी सर एफ़ और जी हमारे पास दो फलन होते हैं, जो एफ़ फलन है वो ए से परिभाषित है और जो जी फलन है वो मेरा सी से डी में परिभाषित है। तो यहाँ गोफ जी ओ एफ़ तो गोफ फलन कब परिभाषित होगा? जब सर यहाँ पे एक एफ़ का परिसर एफ़ का परिसर जो जी के प्रांत का सबसेट हो, यानी समुच्चय हो, उपसमुच्चय हो, यानी जो एफ़ ए है वो सी का उपसमुच्चय है, तब हम गोफ डिफाइन कर सकते हैं, यानी एफ़ और जी का संयुक्त फलन जी ओ एफ़ गोफ डिफाइन कर सकते हैं। तो इसको हम निरूप, निरूपित कैसे करेंगे कि जो जी ओ एफ़ है, ये जो मेरा फलन है, ये कहाँ से कहाँ परिभाषित होगा? ये मेरा फलन है, कहाँ से कहाँ परिभाषित होगा? क्योंकि आप खुद देखो, जो ए है एफ़ ए है, वो सी का क्या होता है? सबसेट होता है। सी का क्या होता है? उपसमुच्चय होता है। तो जो मेरा गोफ है वो बच्चों कहाँ से कहाँ परिभाषित हो जाएगा? यानी ये हमारा ए से ए से डी में परिभाषित होगा। और इसको हम ऐसे लिखते हैं जी ऑफ़ एफ़ और अगर इस पे एक्स ऑपरेट किया जाता है बच्चों तो इसको हम लिखते हैं g of f of x. बस ये ध्यान रखना है, ये हमारा गोफ फलन होता है। तो ये हमारा गोफ फलन होता है, यानी एफ़ और जी का संयुक्त फलन होता है, उसका नोटिस जाता है हमें। तो ये तब परिभाषित होता है जब मेरा कोई फलन ए से बी में है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि सर यहाँ अगर ए है और ये अगर मेरे पास बी है, तो अगर ये मेरे पास सी है, ठीक है, ए बी सी ले लेते हैं, क्योंकि हमें क्या करना है, ये जो ए है, ए का कोई ना कोई यानी एफ़ फलन है वो ए से बी में है, ये मैंने बी ले लिया, ठीक है, और यहाँ मैंने इसको डी ले रखा है, हमने यहाँ पे क्या किया है, इसको डी ले रखा है। तो अगर हम यहाँ से एक बात देखें तो हमें जो एफ़ ऑफ़ ए है वो सी में जाना चाहिए। तो यानी ये जो इसका जो समुच्चय आएगा, कहने का मतलब यहाँ से जो मेरा एफ़ ऑफ़ ए है या हम ऐसे भी कह सकते हैं कि यहाँ पे अगर ये मेरा बी हो जाए तो बी बराबर अगर सी हो जाए और ये डी ले लिया, तब भी मैं फलन डिफाइन कर सकता हूँ। या तो हम ऐसे कहें कि ये इसका सब, सब उपसमुच्चय हो जाए, या हम कहें बी और सी दोनों बराबर हो जाए, तो उस केस में भी आप फलन डिफाइन कर सकते हो गोफ, यानी उनका संयुक्त फलन, तो वो ऐसे वो डिफाइन हो जाएगा। यानी यहाँ से यहाँ एफ है और यहाँ से यहाँ जी दिया हुआ है, तो यहाँ से पहले यानी कि अगर एक्स रखेंगे तो यहाँ एफ ऑफ एक्स आ जाएगा, और एफ ऑफ एक्स रखेंगे जी में तो वो हमारा क्या आ जाएगा, जी ऑफ एफ एक्स आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा, g of f of x define हो जाता है। अगर बी और सी बराबर है तो आप इसको इस तरीके से भी देख सकते हैं, जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। और एफ ऑफ जी भी डिफाइन कर सकते हो। अब एफ ऑफ जी कब डिफाइन होगा, एफ ऑफ जी कब डिफाइन होगा, एफ ऑफ जी सर तब डिफाइन होता है जब जो डी है, यानी जी का जो परिसर, जी का जो परिसर आएगा, जी फलन का जो परिसर आएगा वो मेरा ए फलन के प्रांत का समुच्चय हो जाए, उपसमुच्चय हो जाए, तब मेरा एफ ऑफ जी डिफाइन हो जाएगा। दोनों में सेम ही बात है। तो ये डेफिनेशन आपको ध्यान रखनी है कि हम ये इस तरीके से डिफाइन करते हैं, ये हमें ध्यान रखना है कि जब हमारा या तो क्या हो जाए कि बी और सी बराबर हो जाए, तब आप हमेशा डिफाइन कर सकते हो। अगर ये बराबर नहीं है तो हमें केवल इतना पता हो कि इसका जो परिसर है वो मेरे जी फलन के प्रांत का उपसमुच्चय हो जाए, तब भी मैं डिफाइन कर सकता हूं। तो ये तो गोफ डिफाइन हो गया। अगर फोग डिफाइन करना होता एफ ऑफ जी, तो सर वो कहां से कहां हो जाता, वो मेरा सी से बी में होता। वो सी से बी में होता कब, जब मेरा एफ जी ऑफ सी है वो मेरे ए का क्या होता, उपसमुच्चय हो जाता, तो वहां आप एफ ऑफ जी भी डिफाइन कर सकते थे। तो वो कब डिफाइन होता बच्चों, उसके लिए अगर आप लिखना चाहो तो क्या लिखते कि सर अगर मेरा एफ, अगर हम ये लिख लिया हो तो यहां से आप वो भी डिफाइन कर सकते हो। तो यहाँ क्या आ जाएगी कंडीशन, एफ और जी दे रखे हैं, तो सर अगर g of C, g of C है वो अगर ए का सबसेट हो जाए, उपसमुच्चय हो जाए, तब हम इस संयुक्त फलन को एफ ऑफ जी डिफाइन कर देंगे। क्या डिफाइन कर देंगे, फोग Function डिफाइन कर देंगे। और ये जो मेरा फोग Function है वो कहां से कहां डिफाइन हो जाएगा, सर एफ ऑफ जी है, अब मेरा कहां से कहां बन जाएगा, सी से बी के अंदर। और ये इसको भी हम ऐसे ही परिभाषित करते हैं, क्या हो जाएगा, F of g of x है, तो हम इसको लिख सकते हैं f of g of x. अब देखो इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं, इसका मतलब क्या होता है। इसको आप अच्छे से समझना है, इसको देख के घबराना नहीं है, बहुत आसान सा क्वेश्चन आता है यहाँ से, ठीक है। देखो एक सिंपल सा एग्जाम्पल लेते हैं।
तो कुछ एग्जाम्पल लिखे मैंने, इनको सोल्व करते हैं, देखते हैं गोफ और फोग कैसे डिफाइन करते हैं। एक अच्छे से समझना बच्चों, बाकी अपने आप हो जाएंगे आराम से। देखो इधर मेरे को फलन एफ दिया हुआ है, एक एग्जाम्पल दिया है, इसको हम देखते हैं। देखो इधर ये एग्जाम्पल दिया गया, ठीक है। इसमें मेरे को एक फलन दिया है आर से आर में परिभाषित है, एक फलन जी दिया है जो आर से आर में परिभाषित है। इसका मतलब सर यहाँ बी और सी मेरे दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब फोग Function और गोफ भी डिफाइन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ ये आर और ये आर इसके बराबर है, तो फोग और गोफ दोनों डिफाइन आप कर सकते हो पहली बात तो, ठीक है। तो अब हम गोफ डिफाइन करते हैं, जी ओ एफ और एक्स ऑपरेट करते हैं। तो सर हम इसको तो ऐसे लिखते हैं, पहले लिखना सीखो इसको, जी ऑफ एफ ऑफ एक्स। अब देखो आपको हमेशा पता है कि सबसे पहले अंदर वाली चीज है वो ऑपरेट होती है, सबसे पहले अंदर वाली चीज है वो ऑपरेट होती है, बाद में आप बाहर वाली चीज को ऑपरेट करोगे। तो सबसे पहले मैं क्या कहा, एफ ऑफ एक्स का मान क्या है, तो एफ ऑफ एक्स का मान तो आपको दिया हुआ है, ये रहा साइन एक्स दे रखा है। भाई यहाँ इसने कहा जी ऑफ पहले ब्रैकेट फिर एफ एक्स, तो एफ एक्स का मान तो आपको ऊपर दे रखा है, तो वो इसमें रख दो। तो क्या आ जाएगा बच्चों कि सर एफ एक्स का मान रखेंगे तो ये तो हमारा ये आ जाएगा जी, और यहाँ पे ये क्या है एफ एक्स का मान है साइन एक्स, तो ये साइन एक्स हो जाएगा बच्चों, ये लो, ठीक है। ये हमारा साइन एक्स हो गया कि नहीं हो गया। अब आप देखो जी फलन मेरा क्या है सर, जी एक्स है, वो एक्स स्क्वायर के बराबर है। तो जी में जब एक्स रखा तो एक्स स्क्वायर आ गया। अगर जी में एक्स की जगह मैं वन रखूं तो सर जी ऑफ वन है वो वन का स्क्वायर आ जाएगा। तो इसका मतलब जब आप एक्स की जगह कुछ भी रखोगे तो उसका इधर स्क्वायर हो जाएगा। तो सर जी में एक्स की जगह मैं साइन एक्स रख दूंगा, तो जी में एक्स की जगह साइन एक्स रखोगे तो सर ये साइन एक्स का होल स्क्वायर आ गया मेरे पास। ये मेरा गोफ Function डिफाइन हो गया। तो ये आपको आना चाहिए बच्चों, बस इसका यही मतलब होता है, ठीक है। ये डिफाइन हो रहा है नहीं हो रहा है पहले आप चेक कर लो। आर से आर में सर बराबर है, हो जाएगा। फिर फोग डिफाइन करना है, एफ से जी में जाना है, तो फिर एफ से जी में जाना है तो सर एफ से जी, आप खुद सोचो ना बच्चों, ये जो मेरा एक्स ऑपरेट हो रहा है, अगर मैं इस फलन का अगर प्रांत निकालना चाहूं, अगर मैं इस फलन का प्रांत निकालना चाहूं तो क्या होगा, आप खुद देखो। यहां सर पहले जो एक्स ऑपरेट हो रहा है वो कहां से ले रहे हो, एफ के प्रांत से ले रहे हैं। तो इसका मतलब इस फलन का जो प्रांत आएगा वो तो एफ का फलन का प्रांत ही होगा, क्योंकि पहले कौन ऑपरेट हो रहा है, पहले सर एफ ऑपरेट हो रहा है, उसमें एक्स ले रहे हैं। तो एफ में एक्स कहां से लेते हो आप, सर हम एफ में एक्स तो हम यहाँ डोमेन से लेते हैं। तो यहां से इसका मतलब है कि यहां सबसे पहले जो मेरा फो, गोफ Function डिफाइन होगा तो सर जी ऑफ एफ है वो आर है, जो एफ का प्रांत है वही इसका प्रांत आ जाएगा। फिर देखते हैं, फिर देखो क्या हुआ बच्चों, हमने एफ एक्स का मान रख दिया, इसमें साइन एक्स आ गया। अब जो मेरा परिसर आ रहा है तो परिसर में यानी लास्ट में कहाँ ऑपरेट हो रहा है? तो लास्ट में तो जी ऑपरेट हो रहा है ना, और जी का परिसर कहाँ जाता है? सर जी का परिसर तो यहाँ आता है, मतलब कि सर जी का परिसर जो है यानी सह प्रांत, उसका सबसेट आएगा। तो ये आर हम यहाँ रखते हैं, तो ये आर से आर में, यहाँ तो देखो सब सेम है इसलिए पता नहीं चल रहा है, लेकिन मैंने आपको डेफिनेशन दी थी तो ए से बी में, फिर सी से डी में, तो मैंने बताया था कि जब वहां पे गोफ Function डिफाइन करते हो तो वो ए से डी में डिफाइन हो जाता है, तो वही हो रहा है, देख लो आप, ठीक है। तो यहां से अब का मान आ गया साइन एक्स का स्क्वायर आ गया। अब देखो यहां से अगर गोफ ये आ गया तो फोग देखते हैं क्या आएगा। तो सर फोग निकालेंगे तो F of G of X आ जाएगा, और यहां इसको हम लिख सकते हैं F of G of X, ये लिख सकते हैं बच्चों। अब क्या होगा बच्चों, पहले कौन ऑपरेट होगा? सर अब पहले जी ऑपरेट हो जाएगा। तो जी एक्स का मान हमें दे रखा है सर एक्स स्क्वायर है, तो पहले यहाँ जी एक्स का मान रख दो आप, तो वो आ जाएगा एफ ऑफ और जी एक्स का मान है सर एक्स स्क्वायर, ये रख दिया, ये लो, ये रख दिया यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं है। अब एफ में एक्स की जगह क्या डालना है सर, एक्स स्क्वायर डाल देंगे, तो एक्स की जगह एक्स स्क्वायर रखने पे क्या हो जाएगा सर, साइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो ये मान आ गया साइन एक्स स्क्वायर, ये लो भाई। तो सर यहां से जो गोफ है वो तो मेरा आया साइन एक्स का होल स्क्वायर, और जो फोग निकाला वो मेरा आ गया साइन एक्स स्क्वायर। तो सर फोग और गोफ इक्वल होना जरूरी नहीं है। तो ये आप पहले क्वेश्चन सोल्व करें, फिर यहां से एक प्रॉपर्टी ऐड कर लेते हैं इसकी फर्स्ट, कि गोफ और फोग बराबर होना जरूरी नहीं है। लिख लो, ये मैं लिखवा देता हूं बोल के। तो फर्स्ट प्रॉपर्टी लिख लें इसकी, यानी फोग तथा गोफ का बराबर होना जरूरी नहीं है। फोग तथा गोफ का बराबर होना जरूरी नहीं है। इसका एग्जाम्पल हमने यहाँ पे ले लिया। बराबर हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते, हम कुछ नहीं कह सकते। बराबर हो भी सकते हैं, बराबर नहीं भी हो सकते हैं, उस चीज के बारे में हम कुछ भी नहीं बोल सकते। तो फोग तथा गोफ का बराबर होना जरूरी नहीं है, ये आप मेंशन कर लेना। ये इसका एग्जाम्पल भी बन गया। अब मैंने इधर आपके पास चार पांच एग्जाम्पल रखे हैं, आप इनसे फोग भी निकालेंगे और गोफ भी निकालते हैं। पहले फोग निकालो, गोफ निकालो। सारे मैंने आर से आर में डिफाइन किए तो आपको वो देखने की जरूरत नहीं है। तो फोग भी डिफाइन हो रहा है, गोफ भी डिफाइन हो रहा है। तो देखें कैसे करेंगे। देखो तो ये समझ में आ गया अभी बच्चों, इस तरीके से निकाल सकते हो। अब देखो यहां से, अब नेक्स्ट एग्जाम्पल लेते हैं जो हमारे सामने लिखा हुआ है, उसको देखते हैं कैसे सोल्व किया जाता है।
तो नेक्स्ट एग्जांपल लिखें। यहाँ देखो हमें क्या दिया गया है। नेक्स्ट एग्जांपल में एफ़ एक्स है वो हमारा क्या है? वो सर हमें दिया एक्स स्क्वायर और जो जी एक्स है वो क्या दे रखा है? वो दिया हुआ है टू एक्स प्लस वन है। तो वैसे पढ़ने में आसान है। सर हम पहले गोफ निकाल लेते हैं। बिल्कुल देखो। तो गोफ एक्स ऑपरेट करेंगे तो सर इसको हम ऐसे लिखेंगे। पहले तो सबसे पहले में यही काम करना है। लिख दिया। अब सर आपने कहा था सबसे अंदर वाले का मान रख दो। तो एफ़ एक्स का मान रख देंगे। एफ़ एक्स का मान क्या है भाई? एक्स स्क्वायर है। तो सर ऐसा कैसा हमने इसमें मान रख दिया और ये हो गया एक्स स्क्वायर। अब सर जो जी फलन है ना, उसमें एक्स की जगह हम एक्स स्क्वायर रख देंगे, बस हो गया आंसर। एक्स की जगह हम एक्स स्क्वायर रख देंगे उसमें जो भी है। तो सर एक्स की जगह एक्स स्क्वायर रखेंगे तो वो हमारा आ गया two x square plus one. ये लो भाई आंसर आ गया। ये हमारा गोफ आ गया two x square plus one. Gof का मान आ गया two x square plus one, two x square plus one. अब देखो इसमें बच्चों फोग निकालो, एफ़ ऑफ़ जी निकालेंगे तो सर वो भी निकाल देते हैं। तो f of g of x लिखेंगे बच्चों, तो एफ़ ऑफ़ इसको सर जी एक्स ऐसे लिख लेंगे। सबसे पहले यही करना है। अब सर ये जो अंदर वाला है इसका मान रख देंगे जो भी है। तो जी एक्स का मान क्या है भाई? टू एक्स प्लस वन है। तो सर ये रख दिया, ये लो टू एक्स प्लस वन। अब क्या करना है सर, जो मेरा फलन एफ़ है उसमें x की जगह टू एक्स प्लस वन रखना है। X की जगह टू एक्स प्लस वन रखना है, रख दो भाई। तो सर वो हो जाएगा टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। क्या हो जाएगा? टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ये आ जाएगा मान किसका? फोग एक्स का मान आ जाएगा टू एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर। तो ऐसे आप फोग और गोफ डिफाइन कर सकते हैं अगर हमें दो फलन दे रखे हैं, और दोनों फलन मैंने आर से आर में डिफाइन किए, इसलिए आप दोनों डिफाइन कर सकते हैं। समझ आया कि नहीं आया बच्चों? तो ये इस टाइप के क्वेश्चन भी हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं, बहुत आसान से क्वेश्चन होते हैं, लेकिन थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, वो हम देखेंगे बाद में। और हमें उन क्वेश्चनों को ऑप्शन से कैसे करते हैं वो मैं आपको बताऊँगा, तभी आप कर पाओगे, वरना हो सकता है कि आप उस क्वेश्चन को छोड़ने की कोशिश करोगे, है ना। लेकिन ऑप्शन से कर लेंगे, जो मेथड टफ होगा उसका कोई ना कोई सॉल्यूशन तो होता है एग्जाम में, तो उनको हम ऑप्शन से कर लेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ से, और प्रांत वाले जो क्वेश्चन है वो भी हम ऑप्शन से कर सकते हैं। जो प्रांत वाले क्वेश्चन हैं उसमें भी हम ऑप्शन से करेंगे, जब अपन सीट सोल्व करेंगे तो मैं उसको आपको बताऊँगा कि भी इस ऑप्शन से कैसे करते हैं। अभी हमने प्रांत वाले क्वेश्चन अभी मेथड से ही किए हैं सारे लगभग, लेकिन मेथड भी पता होना चाहिए भी ऑप्शन से कैसे करते हैं, वो आप प्रैक्टिस करोगे तब आपके माइंड में धीरे धीरे आने लग जाएगा। तो जो सीट के क्वेश्चन है वो हम ट्राई करेंगे ऑप्शन से करने की सारे लगभग, ठीक है। अब देखो तो नेक्स्ट एग्जांपल देखें यहाँ से। नेक्स्ट एग्जांपल हमें दिया हुआ है कि sir f x equals to क्या है? One upon one minus x है, जहाँ एक्स मेरा वन नहीं हो सकता। बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि अगर एक्स को आपने वन रख दिया तो ये सर फलन मेरा वन पे परिभाषित ही नहीं है तो फलन ही नहीं रहेगा अगर वन रख दोगे तो। ठीक है, इसका मतलब यहाँ मेंशन करना ज़रूरी है कि x मेरा वन नहीं है, x मेरा वन नहीं है, ये ज़रूर ध्यान रखें भाई। अब देखो इधर बच्चों, यहाँ हमें दिया गया कि f of f of f तीन बार, तो यहाँ दो बार डिफाइन हो गया फोग, यानी f of f of f, composition बोलते हैं इसे, ये जो ऑपरेशन लगाते हैं में कंपोजिशन, ठीक है, तो कंपोजिट फलन होते हैं। यहाँ पे देखो इसको सर हम कैसे करेंगे इस टाइप के क्वेश्चनों को, तो इस टाइप के क्वेश्चन जब भी आते हैं ना बच्चों, तो आप क्या करोगे, तीन बार आ जाए भले चार बार लिख दे वो, भले पाँच बार लिखे, मेथड सब में सेम ही होता है, वो कितनी भी बार लिखे उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि मेथड है वो हमेशा सेम होता है इसमें। तो क्या करोगे, पहले आप इन दो को सोल्व कर लो, इसको रहने दो। तो सर ये एफ ऑफ, इसको क्या लिखेंगे, इसको हम लिखते हैं f of f of x, ये हम पहले से जानते हैं। भाई एक को सोल्व कर लो पहले, उस एक को रहने दो, पहले पड़ा रहने दो उसको। तो क्या करेंगे सर, आपने बताया अंदर वाले का मान रख दो, तो अंदर वाला कौन है sir, one upon one minus x है, तो लिख दो भाई एफ ऑफ एफ, और अंदर वाले का मान रख दिया सर हमने one upon one minus x, भाई एफ एक्स का मान रखना है और वो हमें दिया है one upon one minus x, वो मैंने रख दिया, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल रख दिया। अब सर हम क्या करेंगे, अब हम इसको भी सोल्व कर लेंगे, और इसको हम कैसे लिखते हैं, एफ ऑफ फिर एफ और फिर one upon one minus x, ये लिखेंगे। हाँ भाई ऐसा ही करेंगे कि नहीं करेंगे? तो सर पहले हम इस एफ को ऑपरेट करेंगे, तो f of one upon one minus x क्या आएगा, इसका मतलब क्या है कि x की जगह एफ एक्स में, ये पहले इसको सोल्व करो, पहले अंदर वाले को सोल्व करना होता है, मैंने आपको बार बार एक ही बात बताई है। तो अब ये अंदर वाला ये बन गया, भाई पहले तो अंदर वाला एफ एक्स था तो हमने उसका मान डायरेक्ट यहाँ रख दिया, अब अंदर वाला फलन ये बन गया, तो ये फलन आपको क्या कह रहा है, केवल इसको पढ़ना है और कुछ नहीं करना है। ये फलन ये कह रहा है कि जो एफ एक्स फलन है उसमें x की जगह one upon one minus x रख दो आप, और कुछ नहीं करना है। तो x की जगह one upon one minus x रखना है, तो सर लिख देंगे ये f ऐसा कैसा रहेगा इधर वाला। अब देखो एफ़ में एक्स की जगह वन माइनस एक्स रखो। एफ़ ये है, एक्स की जगह one minus one upon one minus x रख दो इसमें। तो सर ये आ जाएगा one upon one upon one minus x की जगह ये रखना है तो one upon one minus x आ जाएगा। ये हमें सिंप्लीफाई करना है पहले। तो सबसे पहले अंदर वाली वैल्यू रखनी है। देख लो अच्छे से समझ नहीं आया हो तो। ये हमें भाई पहले एफ़ एक्स था तो एफ़ एक्स का मान हमने रख दिया, तुरंत ये आ गया। अब सर यहाँ एफ़ एक्स नहीं अंदर, f of one upon one minus x है। इसका मतलब इसको पढ़ना सीख लो कि सर एफ़ एक्स में एक्स की जगह one upon one minus x रखना है। तो रख दो भाई एक्स की जगह one upon one minus x, तो ये रख दिया। अब इसको सोल्व कर लो, क्या आ रहा है। सोल्व करेंगे तो आपको देख रहा, दिख रहा होगा यहाँ से कि एफ़ ये बाहर है ही। अब यहाँ देखो इसका एलसीएम ले लो तो वन माइनस एक्स ऊपर आ जाएगा और यहाँ देखो वन माइनस एक्स और माइनस का वन ये लिख सकते हैं। और यहाँ से क्या आ गया भाई एफ़ ऑफ़ ये आ गया वन माइनस एक्स और अपॉन का माइनस एक्स, ये हमारे पास आ गया अगर आप देख पा रहे हैं तो। ठीक है बच्चों, तो सोल्व करना है तो केवल आप उस Function को, फलन को पढ़ना सीख लो और कुछ नहीं करना है। कि सर इसका मतलब तो ये था कि f में x की जगह one upon one minus x रखना है, हमने रख दिया, सोल्व किया, ये आ गया। अब भी ये क्या कह रहा है कि सर फलन f में x की जगह one minus x upon minus x रख दो। फलन f में x की जगह one minus x upon one minus x रख दो और कुछ नहीं करना है। लेकिन एक साथ में एक चीज ध्यान रखना बच्चों कि जब आप ये f ये डिफाइन कर रहे हो तो यहाँ x को कभी आप जीरो नहीं ले सकते, क्योंकि अगर x को आपने जीरो रखा तो ये जीरो हो गया और ये वन हो गया, तो वन बट्टा जीरो ये डिफाइन नहीं होता है, इन्फिनिटी आ जाता है। तो यहाँ आप ये जरूर ध्यान रखें कि मेरा जो f of f of x है ये तब डिफाइन हो रहा है जब पहले उसने कहा x मेरा वन नहीं होना चाहिए, और एक कंडीशन और आ गई साथ में कि भाई x मेरा जीरो भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि x मेरा अगर जीरो हो जाता है तो ये डिफाइन ही नहीं होगा, आगे हम सोल्व ही नहीं कर सकते इसको, ये हम इसको आगे सोल्व ही नहीं कर सकते ना, क्योंकि हम जो f of f ले रहे हैं वो भी तो एक फलन ही होता है, और फलन जहाँ डिफाइन नहीं होगा तो इसका मतलब फलन तो अपने प्रांत के हर बिंदु पे डिफाइन होना चाहिए। इसका मतलब यहाँ साथ में लिखना पड़ेगा कि भाई x मेरा नॉन जीरो होना चाहिए, और यहाँ लिखना है पहले ही x मेरा वन भी नहीं होना चाहिए, तभी मैं ये सारी कैलकुलेशन कर पा रहा हूं यहाँ पे। अब देखो बच्चों इसका मतलब क्या हो गया कि सर x में एफ एक्स में f of x जो हमें दे रखा है ये रहा, इसमें x की जगह मेरे को one minus x upon minus x रखना है, इसके अलावा कुछ भी नहीं करना है। तो रख दो भाई, तो यहां से क्या हो जाएगा one upon वन माइनस एक्स की जगह ये रखना है तो पहले इसको रख लो, one minus x upon minus का एक्स, ये लो भाई, रख दिया। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, ये माइनस और ये माइनस प्लस हो गए तो sir one upon one plus one minus x upon x आ जाएगा। अब यहाँ एक्स एलसीएम ले लो तो इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको दिख रहा होगा कि ये मेरा एक्स आ जाएगा। अगर हम इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये एक्स आ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या हुआ बच्चों कि sir f of f of f x का मान मेरा एक्स आ गया। कब? जब मेरा एक्स है वो नॉट इक्वल टू वन था और मेरा एक्स है वो ज़ीरो भी नहीं होना चाहिए। अगर इन दोनों कंडीशन को आप लेते हैं साथ में, तब इसका मान है वो एक्स आ जाएगा, वरना नहीं आएगा, वरना डिफाइन ही नहीं होगा। ये भी देख लेना, ऐसा भी क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकता है। भाई फलन डिफाइन तो होना चाहिए ना, जो भी उसका प्रांत है उस पर डिफाइन तो होना चाहिए, पहले परिभाषित तो होना चाहिए। लेकिन सर यहाँ देखो हम x की जगह ज़ीरो नहीं रख पा रहे हैं, इसलिए हमने मना किया साइड में कि भाई x हम ज़ीरो नहीं लेंगे। तो f of f of x x आ रहा है जब ना तो मेरा x बराबर वन है और ना ही मेरा x बराबर ज़ीरो है, तब हम इसका मान है वो x के बराबर लिख पा रहे हैं। ये समझ आ गया बच्चों? इस टाइप के एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं जो आपको सोल्व करने हैं। आप देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, जो दो क्वेश्चन और लिखे हैं वो और देख लेते हैं। तो लास्ट क्लास में हम ट्राई करेंगे कि हमना हमारा जो फलन वाला जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा। वैसे देखो मैंने इतनी थ्योरी नहीं है, थ्योरी आप देखोगे तो एक या दो पेज बनेंगे, आप एक साथ लिखोगे तो इनको, और लिखना भी चाहिए आपको, शॉर्ट नोट साथ साथ में बनाया करो, वरना एक दिन सिलेबस कंप्लीट होगा तो बहुत सारा मैथमेटिक्स एक साथ हो जाएगा, तो उसको आप रिवाइज नहीं कर पाओगे। तो आप कोशिश किया करो रोज का रोज जितना होता है उसके आप शॉर्ट नोट साथ में बना लिया करो, क्योंकि मेरे जो भाई देखो फलन वाली जो थ्योरी है वो तो आप दो दिन में भी पढ़ सकते हो और मैं आपको पढ़ा भी सकता था, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन केवल थ्योरी पढ़ने से काम चलता नहीं है। अगर मान लो दो दिन में ही थ्योरी तो आप देखो इतनी है, दो दिन में हो जाती है, अगर हमें बताना ही हो केवल ये होता है ये होता है। लेकिन क्वेश्चन की वजह से मेरे वीडियो ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि आपने देखा होगा लगभग तीन चार वीडियो में तो केवल क्वेश्चन ही क्वेश्चन करवाए हुए हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि भाई जल्दी होना चाहिए तो फिर क्वेश्चन नहीं करवा पाएँगे, बात बराबर ही है, ठीक है। तो क्वेश्चन ज़्यादा करवाऊंगा तो वीडियो ज़्यादा बनेंगे, क्वेश्चन कम करवाएंगे तो वीडियो नहीं बनेंगे ज़्यादा, बस बात वही है। बाकी ये नहीं है कि मैं आपको बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा पढ़ा रहा हूँ कि आप एग्जाम्स के चीज़ें आती नहीं है और वही पढ़ा रहा हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने जो सीट डली हुई है उसमें एग्जाम के क्वेश्चन है, आप उनको देख लेना, ठीक है। उसी टाइप के क्वेश्चन भी आते हैं एग्जाम में। अब देखो ये वाला क्वेश्चन देखते हैं।
हाँ जी, एफ एक्स इक्वल्स टू हमें दिया हुआ है थ्री माइनस एक्स का क्यूब की power one by three. X three minus x का क्यूब की पावर वन बाई थ्री दिया हुआ है और ये मेरा फलन आर से आर में परिभाषित है, तो हमें f of f of x निकालना है। बताएं भाई क्या आएगा? तो सेम वही तरीका है बच्चों करने का। सर इसमें क्या करेंगे, इसमें हम f of f of x लिख लेंगे पहले, ये लिख लिया। तो पहले एफ एक्स का मान रख दो, एफ एक्स जैसा है वैसा का वैसा रख दिया करो। सर ये रहा थ्री माइनस एक्स का क्यूब की पावर वन बाई थ्री, ये रख दिया सर, ये लो, ये रख दिया। अब आपसे क्या कहा जा रहा है कि जो मेरा फलन एफ है उसमें एक्स की जगह ये रखना है। तो बस पढ़ते जाओ और होता जाएगा। अगर ऐसे देखेंगे इसको तो यार इसको कैसे सोल्व करेंगे, लेकिन इसने बोला क्या है कि जो मेरा फलन एफ है, पहले क्या बोला कि यहाँ एफ एक्स का मान रख दो, हमने रख दिया ऐसा कैसा, ये रहा। फिर क्या कह रहा है कि जो फलन एफ है उसमें एक्स की जगह ये रखना है, तो एक्स की जगह ये रखना है, उसने ये बोला है एक्स की जगह ये रख दो। तो देखो कैसे रखेंगे, यहाँ क्या है भाई, यहाँ पे हमें दिया थ्री माइनस, ये दिया है, एक्स की जगह ये रखना है, उसकी पावर थ्री करनी है, तो भाई रख देंगे ये लो sir three minus x cube की पावर वन बाई थ्री और इसकी पावर थ्री की हुई है, यही तो हुआ। अब सर इसका जो पावर है वो मेरा वन बाई थ्री दिया हुआ है, ये लो, ये हो गया हमारा Function. सर एक्स की जगह वो चीज रखनी है तो रख देंगे, कहाँ प्रॉब्लम है, ये लो रख दी सर। अब इसको सोल्व कर लेंगे, देखो क्या आएगा। यहां से आप देख पा रहे हैं बच्चों, ये जो पावर थ्री है इसकी पावर वन बाई थ्री है, ये इससे कैंसिल होगी, तो यहां क्या बन गया अंदर कि थ्री माइनस का थ्री आ गया और माइनस माइनस प्लस का एक्स क्यूब आ गया बच्चों, और इसकी पावर वन बाई थ्री आ गई। ये थ्री से थ्री कैंसिल हो गया, एक्स की power three into one by three, तो ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो सर एक्स आ गया। ये तो बहुत आसान हो गया। इसको जब हमने सोल्व किया तो हमारे पास इस फलन का मान आ गया सर एक्स आ गया, फलन का मान क्या आ गया, एक्स आ गया। तो देखने में ही बड़े हैं ये क्वेश्चन, आप अगर उसको अच्छे से पढ़ना सीख गए कि भाई फलन में एक्स की जगह ये रखना है तो रख दो उसमें, और कुछ नहीं करना है। हमने रखा सर, इसको सोल्व किया तो हमारा ये मान एक्स आ गया। तो इसका मान एफ ऑफ एफ एक्स का मान है, यानी फोफ एफ ओ एफ, ठीक है। तो इसका जो मान है वो सर क्या आ गया, एफ ऑफ एफ का मान जो है वो हमारे पास एक्स आ गया। क्या आ गया, एक्स आ गया। तो इस तरीके से हम इसको सोल्व कर सकते हैं, ठीक है भी बच्चों। अब देखें नेक्स्ट, देखो एक एग्जाम्पल और बच्चा है, उसको और कर लेते हैं, फिर आज इतना ही करेंगे। नेक्स्ट क्लास में कोशिश करेंगे कि प्रतिलोम फलन हो जाए तो हम कंप्लीट कर लेंगे। और एक आवर्ती <coughs> फलन का आवर्तकाल निकालना भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार, तो उसको भी थोड़ा सा मैं सोच रहा हूँ बता ही देता हूँ, क्योंकि मान लो उस पर भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, तो उसको भी आपको थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि आवर्तकाल का मतलब क्या होता है, तो थोड़ा बता देंगे उसके बारे में भी। देखें इसमें जो हमारे पास लास्ट क्वेश्चन है उसको और कर लेते हैं। तो उसमें क्या दिया हुआ है देखो, हमें दिया है कि एफ एक्स इक्वल्स टू क्या है, एक्स स्क्वायर है, और ये आर से आर में डिफाइन है दोनों ही फलन, ये भी आर से आर में, ये भी आर से आर में, यानी लिख लेना साथ में दोनों आर से आर में दिए हुए हैं। और जी एक्स फलन क्या दिया हुआ है भाई, जी एक्स फलन हमें दे रखा है cos of two x plus one, ये हमें दे रखा है। तो इसके आप फोग और गोफ दोनों डिफाइन कर सकते हैं। तो क्या करोगे, यानी सर पहले f of g of x लिखेंगे, ये हमारा होता है f of g of x हो जाता है, ये लो। और गोफ में क्या लिखते हो बच्चों, गोफ में सर ऐसा लिख देंगे, ये लो। कोई दिक्कत है इसमें? नहीं भाई। सर इसने कहा पहले जी एक्स का मान रख दो, ये लो सर रख देते हैं। तो एफ ऑफ जी एक्स का मान क्या है, cos of two x plus one है सर, ये लो रख दिया हमने, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब कह रहा है एफ में एक्स की जगह ये रख दो, तो ऐसा कैसे उठा के एक्स की जगह रख दो, और कुछ नहीं करना है ज्यादा। इसको अगर आप गौर से देखेंगे तो हो सकता है आप यहाँ कंफ्यूज हो जाओ। कुछ नहीं करना है सर, फलन एफ है ना, उसमें एक्स की जगह ये रखने के लिए बोल रहा है, रख दो भाई। सर फलन एफ में एक्स की जगह ये रखना है, तो यानी cos of two x plus one ये सर, और इसका स्क्वायर दिया और कुछ नहीं, ये लो ये फलन आ गया। भाई जैसा उसने बोला हमें वैसा करना है और कुछ नहीं करना नया काम। जैसे यहाँ देखो, यहाँ बच्चों क्या दिया है, जी ऑफ एफ एक्स, तो एफ एक्स का मान रख दो भाई। सर एफ एक्स का मान तो एक्स स्क्वायर है, ये लो रख दिया। अब क्या कह रहा है आपसे कि सर जी फलन में एक्स की जगह एक्स स्क्वायर रखना है, तो जी फलन ये रहा सर, एक्स की जगह में एक्स स्क्वायर रखना है, तो क्या आ गया बच्चों, कोस ऑफ एक्स की जगह x square sir two x square plus one आ गया। तो ये इसका मान आ गया और ये इसका मान आ गया। तो ऐसे हम फोग और गोफ डिफाइन कर सकते हैं, या f of f of f कितना कुछ भी निकलवाए, आपको आपको केवल और केवल वो प्रोसेस अच्छे से करना है। और सर फोग और गोफ है वो बराबर होने जरूरी नहीं है, ये भी हम गारंटी नहीं दे सकते, ठीक है। कल इससे और अच्छे क्वेश्चन जो एग्जाम में आए हुए हैं वो अच्छे क्वेश्चन होते हैं, उसको मैं एक मेथड भी बताऊंगा, लेकिन वहां मैं सजेस्ट करूंगा कि मेथड की बजाय हम उनको ऑप्शन से करेंगे, तभी हम एग्जाम में उसको कर पाएंगे। क्योंकि हो सकता है कि वो चीजें आपकी समझ कम आए, तो जहां कम समझ में आएंगे उसको आपको सॉल्यूशन दे दिया जाएगा, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास में हम प्रतिलोम फलन और इस पे कुछ एक टाइप और बच्ची है वो और कर लेंगे, तो आप अच्छे से अपनी तैयारी को शुरू रखें, ठीक है।
और जो भी जहाँ भी अच्छे क्वेश्चन मिलते हैं आप सोल्व करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। Thank you.